तो जी हाँ दोस्तों, एक बार फिर आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Vikas teaching academy में। दोस्तों APS vacancy जो है आर्मी स्कूल की वैकेंसी जो है आ चुकी है। तो दोस्तों बहुत सारे स्टूडेंट्स यह जानने के लिए कोशिश कर रहे हैं कि एपीएस जो है इसके प्रीवियस ईयर पेपर या प्रैक्टिस सेट जो है वो कहाँ मिलेंगे। दोस्तों अभी वैकेंसी आई है और हम जानते हैं कि एपीएस के जो है प्रीवियस ईयर पेपर और सेट्स हमें ऐसे कहीं नहीं मिलेंगे, चाहे आप कुछ भी कर लीजिए, किसी भी दुकान पर या कहीं भी ऐसे नहीं मिलेंगे। हालांकि दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप previous year paper army school के जो आए हैं आगामी वैकेंसी के लिए या प्रैक्टिस सेट्स वो किस तरीके से Army Public School की ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो लास्ट तक देखिए, देखिएगा और अगर वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक कर दें। और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं और विस्तार से चर्चा कर लेते हैं। तो देखते हैं हम लोग गूगल क्रोम पर चलते हैं और Army Public School की जो है वेबसाइट है वो ऑफिशियल वेबसाइट खोल लेते हैं। तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों। तो ये दोस्तों हमारी गूगल क्रोम पर खुल चुकी है Army Public School की ऑफिशियल वेबसाइट। आप देख सकते हैं सामने आ रहा है लिखा है कि army public school online registration, army public school online registration जो है आपके सामने लिखा हुआ आ रहा है दोस्तों, ठीक है। अब हम नीचे आएंगे तो हमें एक यहाँ पर ऑप्शन दिखेगा कि old information on questions paper, मतलब information on old question paper, old मतलब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर। तो अगर आप इस पर क्लिक करते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर से रिलेटेड और अगर आप फॉर्म भरते हैं तो आपको रजिस्ट्रेशन इस पर करना होगा। तो आप इन्फो क्लिक पेपर पर अगर क्लिक करिए तो यहाँ पर हमने क्लिक कर दिया है तो देखिए एक हमारा पीडीएफ डाउनलोड हुआ। अब ये पीडीएफ हमारा खोल रहा है, तो आप लोग देखते रहिए, वीडियो एंड तक देखते रहिए दोस्तों, स्किप नहीं कीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए क्या लिखा है कि sample, sample question papers of previous year, sample question papers of previous year shall be available for which desi-, uh, desirous candidates have to demand by logging onto the appropriate link on registration portal and making payment online. Once you have made payment successfully, you need to log in after 24 hours and your papers will be available for download. तो दोस्तों आप लोग जान सकते हैं कि हम-, हमें अगर कहीं भी एपीएस के पेपर मिल सकते हैं तो सिर्फ और सिर्फ एपीएस की वेबसाइट पर ही मिलते हैं, जो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है एच टी टी पी और ये A P S dot C S B dot in, ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है। आप इस पर लॉगिन करेंगे और लॉगिन करने के बाद आपको क्या करना होगा, पचास रुपये का पेमेंट करना होगा। देखेंगे आप कि cost of the papers as under part A, part A मतलब पीजीटी और टीजीटी के। तो पार्ट ए के लिए आपको क्या, अ, दोस्तों यहाँ पर पार्ट ए है पीआरटी, सॉरी पार्ट ए है पीआरटी के लिए पचास रुपये पे करना पड़ेगा और पार्ट बी है टीजीटी या पीजीटी के लिए। टीजीटी या पीजीटी के लिए सब्जेक्ट विशेष मतलब स्पेसिफिक सब्जेक्ट के लिए पचास रुपये आपको ऑनलाइन पे करने पड़ेंगे। देखेंगे मेकिंग ऑनलाइन पेमेंट, ठीक है। Once you have made payment, जब आप पेमेंट कर देंगे successful, then you need to log in after twenty four hour, तो उसके चौबीस घंटे बाद आपको लॉग इन करना पड़ेगा और, और आपके लिए पेपर जो है अवेलेबल हो जाएंगे डाउनलोड करने के लिए। दोस्तों तो एपीएस की साइट से आप डाउनलोड कर सकते हैं पेपर पचास रुपये पेमेंट करने के बाद। तो ये पचास रुपये आपके नॉन रिफंडेबल हैं और जो इंस्ट्रक्शंस दिए गए वो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि there is a change in the pattern of papers for TGT science and social science, for details refer table eight para. तो ये बेसिक नोटिफिकेशन जब आप पढ़ेंगे तो उसी में ये लिखा होगा। तो question papers for newly introduce subject would be not available, ठीक है। तो no hard copies of question paper will be sell. Hard copies मतलब आपको in hand A four size किसी पेपर में आपको नहीं दिया जाएगा, बल्कि आपको पीडीएफ के माध्यम से ही ऑनलाइन पेमेंट अब जब आप करेंगे तो आपको पीडीएफ के माध्यम से ही वह, अम, previous year question paper या प्रैक्टिस सेट्स आपको ऑनलाइन ही प्रोवाइड कराए जाएंगे। वहाँ पर आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं जब आपने पेमेंट कर दी हो उसके चौबीस घंटे बाद। तो दोस्तों ये हो गया हमारा वीडियो। दोस्तों अगर आपको कोई और जानकारी चाहिए है एपीएस से रिलेटेड तो हमें कमेंट सेक्शन में बता दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं जिससे आप हमारे चैनल से जुड़े रहें। तो थैंक यू फ्रेंड्स।